दोस्तों, द मेन इन ग्रीन को श्रीलंका ने अचंभित कर दिया, क्योंकि दासुन शनाका के टीम ने सुपर फोर चरण के अंतिम गेम में पाकिस्तान को पाँच विकेट से हार थमा दी। इस मैच में पाकिस्तान बल्ले से विफल रहा और उसने द्वीप राष्ट्र के लिए सिर्फ 122 रनों का लक्ष्य रखा। नसीम शाह की जगह हसन अली टीम में आए थे। 28 वर्षीय हसन अली अपने तीन ओवरों में महंगे साबित हुए, लेकिन उनके आखिरी ओवर में कप्तान बाबर आजम को झटका देने वाली सबसे बड़ी अंपायरिंग गलतियों में से एक देखी गई। सोलहवें ओवर की पहली गेंद पर अली ने पतुम निसंका के बल्ले के पास की गेंद को बीट करने में कामयाबी हासिल की और एक अति उत्साहित मोहम्मद रिजवान ने बाहरी किनारे की अपील की। मैदानी Umpire Anil Chaudhary ने नॉट आउट का इशारा करने के लिए सिर हिलाया। निर्णय से असंतुष्ट होकर रिजवान ने डीआरएस के लिए संकेत दिया, जबकि बाबर अभी भी अपने साथियों की ओर चल रहे थे, यह चर्चा करने के लिए कि डीआरएस लेना चाहिए या नहीं। इसके बाद चौधरी द्वारा एक बड़ी गलती की गई, क्योंकि वह कप्तान बाबर आजम के संकेत के बिना ही डीआरएस के लिए ऊपर चले गए। इंटरनेट पर वायरल हो रहे वीडियो में बाबर अंपायर की हरकतों से हैरान है, अंपायर को याद दिलाते हैं कि वह कप्तान है। फिर उन्होंने अपने खिलाड़ियों से संपर्क किया और डीआरएस के लिए संकेत दिया। पाकिस्तान ने अंततः अपील खो दी। चौधरी के लिए सौभाग्य की बात है कि बाबर खुद समीक्षा के इच्छुक थे, नहीं तो उनकी इस भूल से बड़ा बवाल हो जाता। तो आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों इस खबर के बारे में? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।